हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल shorthand Guruji में। आज के जो डिक्टेशन है ये अस्सी शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय डिक्टेशन है हिंदी दैनिक जागरण का। आपकी आगामी स्किल परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। डिक्टेशन को लिखने के बाद आपको इसकी pdf से अगर मैच करना हो तो आप हमारे टेलीग्राम के ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको pdf प्रोवाइड करा दी जाएगी और साथ ही साथ में अगर किसी शब्द की आउटलाइन या फिर कोई वाक्यांश आप नहीं बना पा रहे हैं तो आप उस ग्रुप में भी पूछ सकते हैं। और साथ ही में रोज़ शाम को चार बजे, यानी कि सोमवार से शनिवार तक शाम को चार बजे टेलीग्राम पर ही लाइव क्लासेस हो रही हैं डिक्टेशन की, जिसमें मेरे द्वारा एक डिक्टेशन आपको दिया जाएगा और बाकी सभी स्टूडेंट्स जो आप लोग भी रहेंगे वो भी एक दूसरे को डिक्टेट कर सकते हैं। और भले ही आप किसी और स्टेनोग्राफर की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन मेरा आपसे निवेदन है कि रात में आठ बजे वाला जो एसएससी स्टेनोग्राफर के लिए रामधारी गुप्ता जी खंडे की सीरीज चल रही है, उसे भी आप लोग जरूर लिखिए, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट उससे होगा। क्योंकि यूपीएसआई वालों के लिए भले ही 80 की स्पीड में ही डिक्टेशन वहाँ पे बोला जाएगा, लेकिन प्लीज़ आप अगर 80 में लिखेंगे तो वहाँ पे जाके थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम हो सकता है, हो जाए अगर आप बहुत दिन से अभ्यास नहीं कर रहे हैं तो। तो 80 से ज़्यादा लिखने की कोशिश करिए। और रामधारी गुप्ता जी इतनी कठिन पत्रिका भी नहीं है कि आप उसको हंड्रेड में नहीं लिख सकते हैं। तो बस चलिए फिर रेडी हो जाइए, स्टार्ट करते हैं आज का डिक्टेशन। डिक्टेशन स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। Ready, start. हैदराबाद में प्रधानमंत्री ने जिस तरह परिवारवाद की राजनीति पर जमकर हमला बोला और उसे लोकतंत्र के लिए खतरा बताया, उससे यही स्पष्ट हुआ कि वह इसे भाजपा का प्रमुख एजेंडा बनाने के लिए कमर कस चुके हैं। यह उल्लेखनीय है कि वह केवल परिवारवाद की राजनीति पर लगातार निशाना ही नहीं साध रहे हैं, बल्कि यह भी सुनिश्चित कर रहे हैं कि भाजपा में इस तरह की राजनीति पर विराम लगे। इसकी अनदेखी नहीं की जा सकती कि कुछ समय पहले उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि पाँच राज्यों के विधानसभा चुनावों में भाजपा नेताओं की जो संतानें चुनाव मैदान में नहीं उतर सकीं, उसके लिए वह खुद जिम्मेदार हैं। निसंदेह यह आवश्यक ही नहीं, अनिवार्य है कि परिवारवाद की राजनीति का विरोध करने के पहले भाजपा खुद अपने यहाँ इस प्रकार की राजनीति को रोके।
परिवारवाद की राजनीति के दो पहलू हैं। एक तो यह कि राजनीतिक दलों का नेतृत्व परिवार विशेष के पास ही रहता है और दूसरा यह कि विभिन्न दलों के वरिष्ठ नेता अपने बेटे बेटियों अथवा भाई भतीजों को राजनीति में आगे बढ़ाते रहते हैं। स्पष्ट है कि कांग्रेस, सपा, राजद, डीएमके सरीखे जिन दलों का नेतृत्व परिवार विशेष के पास ही रहता है, वे लोकतंत्र को कहीं अधिक नुकसान पहुँचा रहे हैं। ऐसे दलों में परिवार विशेष के सदस्यों के अतिरिक्त अन्य कोई नेता पार्टी की कमान संभाल ही नहीं सकता। दुर्भाग्य से देश में ऐसे दलों की संख्या तेजी के साथ बढ़ती ही जा रही है, जहाँ नेतृत्व परिवार विशेष के पास ही रहता है। विडंबना यह है कि इनमें से कई दल ऐसे हैं जिन्होंने अपनी राजनीति का आधार ही कांग्रेस के परिवारवाद के विरोध को बनाया था। अब तो स्थिति यह है कि हाल में गठित छोटे छोटे दल भी परिवारवाद को बढ़ावा देने में जुट गए हैं। इनका गठन तो वंचित तबकों को राजनीति में भागीदारी देने दिलाने के नाम पर किया गया, लेकिन चुनाव के वक्त उन्हें केवल अपने परिवार के सदस्य ही योग्य उम्मीदवार दिखे। शायद इसी प्रवृत्ति को रेखांकित करते हुए प्रधानमंत्री ने यह कहा कि परिवारवाद की राजनीति लोकतंत्र के साथ साथ युवाओं के लिए भी सबसे बड़ी दुश्मन है। यह अच्छा हुआ कि उन्होंने यह बात उस तेलंगाना में कही जहाँ के मुख्यमंत्री चंद्रशेखर राव ने अपने बेटे को पार्टी का कार्यकारी अध्यक्ष बना रखा है। प्रधानमंत्री तेलंगाना के बाद तमिलनाडु पहुँचे, वहाँ भी सत्तारूढ़ डीएमके में परिवारवाद की राजनीति चरम पर है।
यही स्थिति अन्य राज्यों में भी है। अपवाद के रूप में एक दो दल ही ऐसे हैं जो परिवारवाद की राजनीति से दूर हैं। स्टॉप। डिक्टेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, और अगर कोई आउटलाइन आपसे नहीं बनती है तो हमारे टेलीग्राम के ग्रुप में आप पूछ सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए गुड बाय।